Hey everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है varsha beauty care. आशा करती हूँ दोस्तों कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना करंट summershowerroutine. और दोस्तों ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे ना, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। लाइक करने में, शेयर करने में आप लोग बहुत कंजूसी करते हो फ्रेंड्स। प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ में जो बेल बटन होता है ना दोस्तों, इसे जरूर प्रेस कर देना, तभी आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। फ्रेंड्स यदि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं या फिर चैनल से और वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन देना चाहते हैं, अपने विचार जरूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ इंस्टाग्राम पे। जी हाँ, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं फ्रेंड्स, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे। आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम और मौज पर भी। तो चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं ये भी मुझे मैसेज करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। फ्रेंड्स आज मैं जो भी स्किन केयर प्रोडक्ट यूज करने जा रही हूँ उन सभी की परचेज लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ज़रूरी नहीं है जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ वो आप भी यूज़ करें। वैसे आप ट्राई कर कर देखना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं फ्रेंड, अदरवाइज जो आपकी स्किन को सूट करते हैं ना वो ही प्रोडक्ट आप यूज़ करें।
हे या तो मैं यहाँ पर वॉशरूम में आ चुकी हूँ और सबसे पहले मैं अपने बालों को वॉश करूँगी लोरियल एक्सटेंसो शैम्पू की हेल्प से। सोच रही थी पानी डालूँ या नहीं डालूँ क्योंकि ठंडा लगता है ना स्टार्टिंग में। तो यहाँ पर मैं लोरियल एक्सटेंसो शैम्पू की हेल्प से अपने बालों को वॉश करूँगी। बालों को अच्छे से गीला कर लीजिए और इसके बाद मग में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें शैम्पू को मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा ही शैम्पू लेना है और इस शैम्पू की खासियत भी यही है कि थोड़ी क्वांटिटी में अच्छा काम कर देता है। तो इस शैम्पू की परचेज लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, प्लीज़ आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मैंने रिबॉन्डिंग कराई है और रिबॉन्डिंग के बाद मैं लोरियल का ही शैम्पू और हेयर मास्क यूज़ कर रही हूँ। बालों को अच्छा से गीला करने के बाद मैंने यहाँ पर शैम्पू लगा लिया है। अब इस तरीके से हल्के हाथों से रब करते हुए बालों को मैं वॉश कर लूँगी। आप भी शैम्पू को मिक्स कर कर लगाएंगे ना तो बहुत ही फ़ायदे मिलते हैं, इससे हेयर फॉल भी कम होता है। तो बालों में शैम्पू बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और शैम्पू को अच्छे से निकाल लीजिए, अच्छे से वॉश कर लीजिए। नाखूनों की हेल्प से अपनी स्कैल्प को रब मत कीजिए कभी भी, ये नुकसान पहुंचाती है, आपकी स्कैल्प को कमज़ोर करती है। तो इसके बाद मैं यहाँ पर आप देख सकते हो लोरियल एक्सटेंसिव की ही हेयर मास्क लगा रही हूँ अपने बालों में। इस तरीके से बस आपने हल्के हाथों से अपनी लेंथ पर इस हेयर मास्क को लगा लेना है। इस हेयर मास्क की खास बात यह है कि आप इसे अपनी स्कैल्प में भी लगा सकते हैं। तो बस मैंने यहाँ पर बन बना लिया था। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक स्पॉन्ज ले रही हूँ और एक शावर जेल ले रही हूँ। ये विटामिन सी शावर जेल है, इसकी फ्रेगरेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैंने स्वीट एंड ऐप से इसे परचेज़ किया था और इस तरीके से अपने हाथों और पैरों पर मैं इसे लगाते हुए रब कर लूँगी। और ये स्पॉन्ज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अच्छे से आपकी त्वचा को क्लीन करता है, जितने भी मैल और गंदगी होती है उसे अच्छे से ये क्लीन कर देता है।
इसके बाद बस मैंने यहाँ पर अच्छे से इसे वॉश कर लिया था। नेक्स्ट मैं यहाँ पर आप देख सकते हो एडियो को भी अच्छे से रब कर लेती हूँ इस तरीके से नहाते समय, इससे एडिया भी सॉफ्ट बनती है। इसके बाद मैं यहाँ पर वाओ की कंडीशनर यूज़ कर रही हूँ और वीनस का रेज़र यूज़ कर रही हूँ। वीनस का रेज़र फ्रेंड्स मैं फ़र्स्ट टाइम ही यूज़ कर रही हूँ। इससे पहले मैं दूसरा रेज़र यूज़ करती थी। वीनस का मैंने फर्स्ट टाइम परचेज़ किया, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। रिव्यू बहुत जल्द अपने चैनल पर शेयर कर दूँगी। कंडीशनर की हेल्प से भी आप अपने अंडर आर्म के हेयर को रिमूव कर सकते हैं, बहुत ईजिली क्लीन कर देते हैं और बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं आपके हेयर। वैक्सिंग का मुझे समय नहीं मिलता, इसलिए मैं रेज़र का यूज़ करती हूँ। और मैंने यहाँ पर हेयर मास्क को भी अच्छे से वॉश कर लिया था। बालों में अगर आप पैक लगाते हैं या फिर कोई भी कंडीशनर लगाते हैं तो बालों को अच्छे से वॉश ज़रूर कर लीजिए ताकि बालों में बिल्कुल भी लगा ना रहे ये प्रोडक्ट। इसके बाद मैं यहाँ पर प्लम की स्क्रब यूज़ कर रही हूँ। ये कॉफ़ी स्क्रब काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अच्छे से आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है और जितनी भी आपकी एल्बोज़ पर ब्लैक हेड और वाइट हेड्स की प्रॉब्लम हो जाती है ना, उसे ये बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है। मुझे ये प्लम की बॉडी स्क्रब भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। इसकी फ्रेगरेंस भी बहुत ज़्यादा अच्छी, काफ़ी रिफ्रेशिंग है और ये स्किन को सॉफ्ट और smooth भी बनाता है। और मैं वीक में ना दो ही बार स्क्रब करती हूँ अपनी बॉडी पर, अपने फेस पर, क्योंकि वैसे भी हमें स्क्रबिंग ज़्यादा नहीं करनी चाहिए स्किन पर। और ये देखिए स्किन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और smooth हो जाती है वैसे स्क्रब करने के बाद। और अंडर आर्म्स पर भी मैंने यही वाला स्क्रब यूज़ किया है और मैं वीक में दो ही बार यूज़ करती हूँ अंडर आर्म पर भी स्क्रब। आप DIY स्क्रब का भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर अपने फेस को वॉश कर रही हूँ रेंजा फेस वॉश की हेल्प से। इस फेस वॉश का दोस्तों अलग से रिव्यू भी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है। ये फॉर्मिंग फेस वॉश है और एक्ने, पिंपल और ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर मैकेफीन की ये फेस स्क्रब यूज़ कर रही हूँ। ये स्क्रब भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। ऑलमोस्ट मेरा फिनिश हो गया ये स्क्रब, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। ब्लैक एंड वाइट हेड्स को ना बहुत आसानी से ये रिमूव कर देता है और स्किन को सॉफ्ट और smooth बनाता है। जितनी भी गंदगी होती है त्वचा में उसे अच्छे से क्लीन करता है। तो स्क्रब भी आपको अपनी त्वचा पर सिर्फ दो ही बार यूज़ करना चाहिए वीक में। और अब मैं यहाँ पर नहा करा चुकी हूँ, आप देख सकते हो मैंने चेंज कर लिया है। और इसके बाद मैं यहाँ पर निया की ये फेस मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ जिसमें एस पी एफ फिफ्टी भी है। ये डे क्रीम बहुत ज़्यादा अच्छी है, ये मॉइस्चराइज़र का काम भी करती है और एस पी एफ फिफ्टी है तो सनस्क्रीन का भी काम करती है। तो मुझे ये निया की मॉइस्चराइज़र काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है दोस्तों। सभी प्रोडक्ट्स के रिव्यू मैंने अपने चैनल पर शेयर किए हुए हैं, प्लीज़ वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर मेबलिन की लिप बाम लगा रही हूँ, इसमें आपको और भी फ्लेवर्स मिल जाएंगे। और लास्ट काफ़ी टाइम से मैं मेबलिन की ये लिप बाम ही यूज़ कर रही हूँ, मुझे पसंद आई है। इसके बाद मैं यहाँ पर गुड वाइब्स की लेवेंडर बॉडी लोशन यूज़ कर रही हूँ। ये बॉडी लोशन ना ट्रस्ट मी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। अभी करंट फेवरेट तो मेरा यही वाला बॉडी लोशन है, मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और पर्पल से ही मैंने इसे परचेज़ किया था। ये स्किन को सॉफ्ट और smooth भी बनाता है और जब आपकी त्वचा गीली होती है ना तभी आप मॉइस्चराइज़र लगाइएगा। अच्छे से मॉइस्चराइज़र को ये लॉक कर देता है आपकी स्किन में। जब आपकी त्वचा गीली होती है ना तो मॉइस्चराइज़र जो होता है ना आपकी स्किन में अच्छे से लॉक हो जाता है और काफ़ी देर तक आपकी स्किन मॉइस्चराइज रहती है, नरिश रहती है और स्किन को सॉफ्ट और smooth भी बनाता है। ये बॉडी लोशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप भी इसे एक बार ज़रूर यूज़ कीजिएगा।
इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर लगा रही हूँ एलोवेरा जेल। ये एलोवेरा जेल मैं अपनी अंडर आर्म्स पे लगाने वाली हूँ। ये स्किन और हेयर दोनों के लिए ही है, हीलिंग की ये एलोवेरा जेल है। मैंने मैंने अभी तक अपने अंडर आर्म्स पर ना कोई भी रोल ऑन वगैरह यूज़ नहीं किया है। मैं ज़्यादातर एलोवेरा जेल ही यूज़ करती हूँ क्योंकि इससे बगल का कालापन भी दूर हो जाता है। ये अंडर आर्म्स की जो स्किन होती है उसे सॉफ्ट और smooth भी बनाती है और आप देख सकते हो इस तरीके से, ये देखिए इसकी फ्रेगरेंस भी अच्छी होती है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपने बालों को भी ड्राई कर लिया है। तो अभी मेरे बाल ना पूरी तरह नहीं सूखे हैं, थोड़े गीले और थोड़े सूखे हैं। तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मैट्रिक्स की हेयर सीरम। बस इसकी एक से दो ड्रॉप लेकर मैं अपने बालों में लगा लेती हूँ। ये बालों को बहुत जल्दी सुलझा देता है, बालों को सॉफ्ट smooth और शाइनी बनाता है। लास्ट थ्री ईयर से ना फ्रेंड्स मैं मैट्रिक्स की ये हेयर सीरम ही यूज़ कर रही हूँ। मुझे ये हेयर सीरम बहुत ज़्यादा पसंद आई है। मिष्टी के बालों में भी मैं इसी की लगाती हूँ। आपके बाल अगर बहुत ज़्यादा उलझते हैं ना तो एक बार इस सीरम को यूज़ कर कर देखिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा। दोस्तों ये थी मेरी आज की shower routine और आई होप कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। और फ्रेंड्स प्लीज़ ऐसी हेल्पफुल वीडियोस के लिए ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर देना। दोस्तों मैं ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस आप लोग के लिए आगे भी लेकर आती रहूँगी और आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम और वॉच पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.